नमस्कार, स्वागत है आपका NewsClick पर। मैं हूं Neelu Vyas और इस, इस हफ्ते आपके प्रोग्राम Point of View में बात करूंगी एक बार फिर से उत्तर प्रदेश के चुनाव की। अब वक्त आ चुका है कि उत्तर प्रदेश के चुनाव का आकलन किया जाए, क्योंकि छह चरण का मतदान हो चुका है, एक चरण का मतदान बचा है और 10 तारीख को वोटों की गिनती होनी है। विश्लेषक और जितने भी जानकार हैं जिन्होंने बहुत क्लोजली सारी पार्टीज के साथ काम किया है ज़मीन पर और उत्तर प्रदेश को का चुनाव जिन लोगों ने बहुत ही नज़दीकी से देखा है, आज इस एपिसोड में उन लोगों से बात करेंगे कि आखिर उनका क्या आकलन है और जो पूरे चुनाव की दिशा है वो किस तरफ बह रही है। तमाम दावे हो रहे हैं, BJP का ये कहना है कि 300 से ऊपर का आंकड़ा लाएगी, Akhilesh Yadav ने शुरू में कहा था कि वो तो 400 सीटों से जीत हासिल करेंगे। तो इन तमाम दावों के बीच जो हकीकत है और वो हकीकत किस तरीके की पिक्चर दर्शाता है, आज इस एपिसोड में Point of View के इसी पर बात करेंगे। और आज हमारे साथ तीन बहुत खास मेहमान हमारे साथ जुड़ रहे हैं। हमारे साथ जुड़ रहे हैं आशुतोष, जो कि किसी परिचय के मोहताज नहीं है, वरिष्ठ पत्रकार हैं, पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं, लेखक हैं और सत्य हिंदी डॉट कॉम के एडिटर इन चीफ हैं। आशुतोष, आपका बहुत बहुत स्वागत है NewsClick पर। हमारे साथ जुड़ रहे हैं दीपक कबीर साहब, जो कि कवि हैं, लेखक हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं। दीपक, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और उत्तर प्रदेश के एक बहुत वरिष्ठ पत्रकार जो कि बहुत सालों का अनुभव अपने साथ लेकर आते हैं, सुनील शुक्ला जी आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं। शुक्ला साहब, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। आज की चर्चा मैं आशुतोष से शुरू करूंगी कि आशुतोष, आपका क्या आकलन है? अगर आज जो छह चरणों के चुनाव हो चुके हैं, अब जो एक चरण का चुनाव बचा है, क्या आज ये कहना सही होगा कि जो दिशा है उत्तर प्रदेश के चुनाव की वो एक तरीके से तय हो चुकी है?
<laughs> ये कहना तो बहुत मुश्किल काम है कि दिशा तय हो चुकी है, तय नहीं हो चुकी है। आ, लेकिन मेरा साफ तौर पर मानना है कि भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत बड़ी मुश्किल में है और हाल के दिनों में इतनी बड़ी मुश्किल हमारे ख्याल से भारतीय जनता पार्टी ने फेस नहीं की थी। और इसके तीन बड़े कारण हैं। पहला कारण तो बहुत स्पष्ट है कि सरकार के खिलाफ, केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार दोनों के खिलाफ वहां भारी एंटी इनकम्बेंसी दिखाई पड़ रही है। महंगाई का मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है, बेरोजगारी का मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है और कोरोना में जिस तरीके से मिस गवर्नेंस की गई है वो अपने आप एक बड़ा मुद्दा है। दूसरी बात यह है कि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी अक्सर चुनाव में कामयाब रहती थी एक हिंदुत्व के मुद्दे को एक नैरेटिव के तौर पर फैलाने में, इस चुनाव में हिंदुत्व का मुद्दा बिल्कुल चलता हुआ दिखाई नहीं पड़ रहा है, ऐसा मेरा मानना है। बहुत कोशिश की गई भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, अस्सी बीस की बात की गई है, मथुरा के बाद को सवाल खड़ा करने की कोशिश की गई है, यहाँ तक कि जालीदार टोपी की बात केशव प्रसाद मौर्य जैसे उप मुख्यमंत्री इस तरीके की बातें कर रहे थे।
तो और भी बहुत सारे हैं जिससे गर्मी शांत करने की बात की गई है, वो चलता हुआ दिखाई नहीं पड़ रहा है। जो तीसरी बात है वो ये कि akhilesh yadav ने जो सोशल इंजीनियरिंग की है और भारतीय जनता पार्टी से जुड़ी हुई जातियों को अपनी तरफ लाने की कोशिश की है, वो एक कामयाब होती हुई दिखाई पड़ती है, ऐसा मुझे लग रहा है। अगर आप ध्यान से देखें तो जो समाज, जो समाजवादी पार्टी जो 2017 में और 2019 में एक ऐसी पार्टी थी जिसके बारे में बहुत करीने से भारतीय जनता पार्टी ने यह प्रतिपादित कर दिया था कि दरअसल ये तो मुस्लिम और यादवों की पार्टी है, आज उनके साथ अपना दल कमेरावादी है, उनके साथ जनवादी सोशलिस्ट पार्टी है, उनके साथ स्वामी प्रसाद मौर्य है, लालजी वर्मा है, रामअचल राजभर है, दारा सिंह चौहान है, सुहेल देव की ओम प्रकाश की, तो ये जो तीन, तीन चीजें हैं ये भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जा रही हैं।
राजभर।
और अगर भारतीय जनता पार्टी जो है यहाँ पर सातवें दौर में अगर उसने ज्यादा बढ़त नहीं मिलाई तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को बहुत दिक्कत हो, होगी इस चुनाव में।
जी। शुक्ला साहब आपके पास आएँगे कि जिस रेनबो कोएलिशन की बात अभी आशुतोष ने कही है कि जो रेनबो कोएलिशन से सोशल इंजीनियरिंग का फॉर्मूला जो समाजवादी पार्टी का जो गठबंधन है उन्होंने अपनाया है, आपको लग रहा है कि इसी सोशल इंजीनियरिंग के आधार पर BJP ये कहती थी कि देखिए हमने सारी पार्टीज को अपने साथ कर लिया है, क्या आज ये कहना सही होगा कि ये जो जातिगत कोएलिशंस बनाने का जो एक फॉर्मूला था BJP उसमें बिल्कुल विफल हो चुकी है?
नीलू, यह सच्चाई है कि उत्तर प्रदेश में जो चुनाव है वह हमेशा से ही जातिगत आधारों पर होते रहे हैं। अगर आप सांप्रदायिकता की बात करेंगी तो उन्नीस सौ इक्यानवे में विवादास्पद ढांचे के गिरने के बाद भी जो चुनाव हुआ, उस चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को इतना अधिक मत प्रतिशत नहीं मिला जिसे ये कहा जाए कि लोग एक तरफ एक ध्रुवीकरण हुआ और लोग उन, उनके तरफ चले गए। पिछले 2017 के चुनाव में जिसमें भारतीय जनता पार्टी को जबरदस्त सफलता मिली, उसका कारण यह था कि विभिन्न दलों के लोग भारतीय जनता पार्टी के शामिल हुए जो विभिन्न जातियों का प्रतिनिधित्व कर रहे थे, जिसमें जो ओम प्रकाश राजभर आज समाजवादी पार्टी के साथ हैं वो पिछले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के साथ थे। और निषाद पार्टी जो समाजवादी पार्टी के साथ थी पिछले चुनाव में, इस चुनाव में वो भारतीय जनता पार्टी के साथ है। तो जो विभिन्न जातीय संगठन हैं और इस समय भी जो विभिन्न जातीय समूहों के प्रतिनिधित्व के रूप में जो अन्य दल हैं वह आज भारतीय जनता पार्टी के साथ न होकर के वह समाजवादी पार्टी के साथ हैं और एक बड़ी चुनौती सत्तारूढ़ दल के सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। और ये पहली बार हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी सत्ता में रहते हुए दोबारा सत्ता में आने के लिए प्रयास कर रही है। तो निश्चित रूप से वह तमाम उन्होंने हथकंडे अपनाए, लेकिन जैसा कि आशुतोष ने भी कहा कि वह चीजें सफल नहीं हो पाई, ध्रुवीकरण की कोशिशें एकदम बेकार हो गई।
और देखिए, अब तो आपको यह मान के चलना होगा, स्थापित सत्य हो गया है कि गवर्नेंस, गवर्नेंस और गवर्नेंस के अलावा आप मतदाताओं को किसी बिना पर आप आकर्षित नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
जिन मुद्दों को, जिन आवारा छुट्टा पशुओं, आवारा पशुओं के मुद्दे को लेकर के लोग पांच सालों तक चिल्लाते रहे, कभी भी सरकार ने उस पर ध्यान नहीं दिया। चुनाव आते ही शीर्षस्थ नेताओं ने कहना शुरू किया कि 10 मार्च के बाद हम इसके समाधान के लिए अस्थायी व्यवस्था करेंगे। और इन ये ऐसे मुद्दे थे जिनको आप बेरोजगारी का इशू था, ये जितने युवक थे वह आंदोलन करते रहे, जगह जगह जुलूस प्रदर्शन निकालते रहे, लेकिन इस पर किसी ने नहीं ध्यान दिया। लोगों को यह लगा कि कोई शॉर्टकट तरीका है जिसके आधार पर हम लोगों का ध्रुवीकरण कर लेंगे और हमें मत मिल जाएगा, जो कि नहीं हो, हो पाया। आप ये सोचिए कि जो विभिन्न जो विभिन्न जातियां विभिन्न राजनीतिक दलों की अस्थायी मतदाता हुआ करती थी, उनमें से भी एक बड़ा वर्ग है जो बेरोजगारी के नाम पर, पुरानी सरकारी नौकरियों में पुरानी पेंशन के नाम पर उन दलों को छोड़ करके उस दल के साथ जुड़ रहे हैं जो इनको उपलब्ध कराने का वादा कर रहे हैं। इसलिए, और ये बड़ी ये, ये, ये बहुत बड़ी चुनौती है कि 2017 के चुनाव में जो राजनीतिक दल पूरी तरह से अप्रासंगिक हो गया था चुनाव परिणाम आने पर, समाजवादी पार्टी का कोई नाम लेने वाला नहीं था, सत्तारूढ़ दल सैंतालीस सीटों पर, उस समय के सत्तारूढ़ दल सैंतालीस सीटों पर सिमट कर रह गई। आज वह वर्तमान भारतीय जनता पार्टी सत्तारूढ़ दल के मुख्य प्रतिद्वंदी के रूप में सबके सामने है। और आप तब तक मुख्य प्रतिद्वंदी नहीं बन सकते हैं जब तक समाज के सभी वर्गों, सभी समूहों और सभी जातियों के का समर्थन आपको न मिलता हो।
हम्म।
केवल आप एक अपने समर्पित, प्रतिबद्ध और कैप्टिव मतदाताओं के बूते आप चुनावी जंग में अपने आप को प्रासंगिक नहीं बना सकते हैं।
जी।
तो वह इस उस जो जो 2017 का अम्ब्रेला भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में था, वह इस चुनाव में समाजवादी पार्टी के पक्ष में दिखता है।
बिल्कुल। ओके, ओके। तो समाजवादी पार्टी के पक्ष में दिख रहा है।
और एक बस एक
अ, जी।
एक चीज उसमें केवल और मैं जोड़ूंगा कि जो अल्पसंख्यकों का मत है, जो पिछले चुनाव में बढ़ जाता था दो राजनीतिक दलों के बीच में और बल्कि तीन राजनीतिक दलों के बीच में, वह पूरी तरह से कंसोलिडेट है उस दल के पक्ष में जो भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देता हुआ प्रतीत हो रहा है।
हम्म। लेकिन जो एक चीज जो कि हम लोग अक्सर डिस्कस नहीं करते और हम हमेशा ये कहते हैं कि देखिए BJP के लिए ये चुनौतियां थी, BJP का मिसगवर्नेंस था, BJP ने जिस तरीके से कोएलिशंस बनाने चाहिए थे वो नहीं बन पाई, लेकिन समाजवादी पार्टी की दीपक आपसे पूछूंगी कि क्या चुनौतियां रही हैं इस छह चरणों का, अगर आप जो चुनाव है अगर वो देखें तो सबसे बड़ी चुनौती समाजवादी पार्टी के लिए क्या रही है? आ, सारा प्रोपेगेंडा, मीडिया वॉर के बावजूद अगर समाजवादी पार्टी घर घर में पहुंच रही है, लेकिन ऐसा तो नहीं कि उनके लिए चुनौतियां नहीं थी। कहाँ, किन, कैसी मुश्किलों का सामना करना पड़ा है समाजवादी पार्टी को?
देखिए, पहली चीज तो मैं ये जोड़ना चाहता हूँ कि भारतीय उत्तर प्रदेश का जनमानस ऐसा नहीं है कि बिल्कुल पाक साफ है, वो सांप्रदायिक है, उसके अंदर सांप्रदायिकता का एलिमेंट इतना ज्यादा है, वरना 2019 का चुनाव वही मतदाता Modi जी को इस तरह से ना जीता था। जो जाति गोलबंदी आप कह रहे हैं, चाहे स्वामी प्रसाद मौर्य की हो या रामअचल राजभर की हो या वो लालजी वर्मा की हो, सुखदेव राजभर की हो या ओम प्रकाश राजभर की हो, ये ये कैबिनेट मिनिस्टर BJP गवर्नमेंट में भी थे। तो ऐसा नहीं है कि किसी बहुत परिवर्तन की चाह से आ गए।
हम्म।
जब इनको ये महसूस हुआ कि आर्थिक मोर्चे पे उत्तर प्रदेश के अंदर तबाही आ चुकी है और इसलिए ये सरकार जा सकती है, तब ये मोर्चा अखिलेश के साथ धीरे धीरे आया है।
हम्म।
अखिलेश को जरूरत थी, पर लेकिन मुख्य जो जमीन पे दिख रहा था वो था कोरोना के बाद की तबाही, बेरोजगारी, महंगाई, ये मुद्दे थे जिसकी वजह से जातियों को केवल लामबंद करके छिटकना था लीडरशिप को। ऐसा नहीं था कि किसी आ, समाज परिवर्तन की चाहत से आ गया, लेकिन जैसा भी हो चुनाव में ये सब चलता है। समाजवादी पार्टी अखिलेश एक चक्रव्यूह में थे, जहां तक मेरी जानकारी है। उनका कहना था कि अगर हम चुनाव की बहुत पहले से तैयारी करते या बहुत ओपन अगर हम उतर जाते तो हमारे कार्यकर्ताओं की हम सिर्फ जमानत करा रहे होते, इतने लोगों को जेल में डाला जाता। तो उसके बाद उन्होंने ये जो अपना कुनबा बड़ा करना, उनके ऊपर तीन एलिगेशन थे। एक यादववाद का एलिगेशन बहुत झूठा था, कई बार जरूरत से ज्यादा बढ़ा चढ़ा के मीडिया ने पेश किया, लेकिन इसके बावजूद बैकफुट पे जाके अखिलेश ने उसको विड्रॉ किया है।
हम्म।
यही जो यादव और मुस्लिम परस्ती वाला था, मतलब कई बार तो इतने डिफेंसिव हो गए तो लग रहा कि ये क्या, इतना क्यों डरने की जरूरत है। दूसरा उन्होंने किया परिवारवाद का, उनके ऊपर एलिगेशन था, उसको भी इसी तरीके से उन्होंने हैंडल किया है। मीडिया से मुकाबला वो नहीं कर सकते थे। समाजवादी वो झेल रहे हैं। समाजवादी पार्टी के इस चुनाव में सबसे बड़ी खूबी ये रही कि उसके पास एक गुस्से वाला नौजवान था, महंगाई से त्रस्त जनता थी जहां पे, और कार्यकर्ताओं की एक फौज थी, उत्साह था। लेकिन जो उसके साथ जो कमजोरी है, हालांकि उस कमजोरी से भी पार पा रहे हैं, वो है कि उन कार्यकर्ताओं का एक व्यापक वैचारिक परिपक्वता ना होना, जिसकी वजह से वो अखिलेश को चेहरा दिखाने के लिए या रैलियों में या झूमने के लिए कि बदलाव आ रहा है, ये तो बहुत है, लेकिन वो डिसेंट्रलाइज होके एक एक वोटर के घर जाना और उसे मुद्दे की बात को कन्विंस करना, ये वीकनेस है और ये एक बड़ी वीकनेस है। लेकिन चूंकि जनता पहले से नाराज है इसलिए इसका हो सकता है उतनी बड़ा नुकसान ना हो, पर एक बड़ी ताकत का एक संगठन में और संगठन का कैंपेनिंग में जब मीडिया हमारे खिलाफ है तब उसका उस कैंपेनिंग में ना उतर पाना ठीक से, ये एक कमजोरी रही है संगठन की। और बाकी तो भारतीय जनता पार्टी ने समाजवादी पार्टी को महसूस किया उसके खतरे को, इसीलिए उन्होंने कम्युनल एजेंडे पे ही बार बार चुनाव को लाने की कोशिश करी। अखिलेश ने के ऊपर यह भी चुनौती थी समाजवादी पार्टी के ऊपर कि वो इस चुनाव को कम्युनल एजेंडे पे ना आने दे।
हम्म।
उन्होंने बहुत बड़ा फैसले लिया था कि जो उनके प्रमाणित प्रवक्ता थे या पार्टी के जो पहले नॉर्मल स्पोक्स पर्सन हुए थे, किसी को भी चैनल पे नहीं जाने दिया, क्योंकि किसी की कही कोई भी बात, कोई भी वीडियो पूरे चुनाव को पलट सकता था। तो इन खतरों से वो जूझ रहे थे, उससे बचे हैं। और मुझे लगता है कि जिस तरीके से, लेकिन ये चुनाव को मान लेना चाहिए, ये बदहाली पर लड़ा गया चुनाव है, जिसमें पिछड़ी जातियों का एक बड़ा वोट बैंक एक जगह इकट्ठा किया गया है, बैकवर्ड पॉलिटिक्स करी गई है, लेकिन अखिलेश ने वो नहीं ज्यादा बोली है, वो स्वामी प्रसाद जी बोल रहे हैं, वो प्रकाश राजभर बोल रहे हैं, ये भी एक स्ट्रेटजी का हिस्सा है।
ओके।
लेकिन ये चुनाव किसानों के आंदोलन ने इसे पैदा किया है, इसको परवरिश दी है नौजवानों की बेरोजगारी के आंदोलन ने, और महंगाई और कोरोना की बदहाली ने इसको व्यापक बनाया है।
हम्म।
ये तीन एजेंडा ऐसे हैं जिसकी वजह से, और चौथा इसमें जो प्लस पॉइंट जुड़ा है जिसने BJP के वोटर को खींचा अपनी ओर, वो है ओपीएस का मुद्दा। सबसे पहले ओल्ड पेंशन स्कीम का मुद्दा उठा के अखिलेश ने इसे बड़ा गेम बना दिया और उसको लोगों तक पहुंचाया भी गया, जिसकी वजह से जो सरकारी कर्मचारी है, जो मिडिल क्लास है, चाहे वो शिक्षक हो, चाहे वो पुलिस वाले हो, चाहे वो अस्पताल के लोग हों, वो सब के सब सोशल सिक्योरिटी चाहते थे, खासतौर कोरोना के बाद वाली चीज देखते हुए। तो वही लोग बेईमानी भी करते थे, वही ज्यादा वोकल भी होते थे BJP के पक्ष में, वो साइलेंट हो गए। ये पहला चुनाव मैं देख रहा हूं जब BJP का वोटर वोकल नहीं है, इसलिए सही तस्वीर नहीं पता चल पा रही है।
लेकिन आशुतोष, क्या ये फिर कहना सही होगा कि ये जो पूरा उत्तर प्रदेश का चुनाव है ये जनता बनाम BJP हो गया है? इसमें ज्यादा विपक्ष को ठीक है थोड़ा बहुत उन्होंने अपनी स्ट्रेटजीज बनाने में मेहनत की, लेकिन जिस तरीके से मेहनत उन्हें करनी चाहिए थी वो हो सकता है ना की हो, लेकिन चीजें उनको बहुत आसानी से मिल गई। क्या जमीन पे ये ये क्या आकलन सही होगा?
नीलू, मैं थोड़ा सा इस राय पर डिफर करता हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि अक्सर होता है कि जब भारतीय जनता पार्टी जीतती है तो जीत का सेहरा और मास्टर स्ट्रोक और चाणक्य तो Modi जी के सिर पे चढ़ता है या अमित शाह के सिर पे चढ़ता है, और अगर भारतीय जनता पार्टी हार जाती है तो फिर वो किसी और के सिर बात होती है। मुझे अच्छी तरीके से याद है कि जब 2018 में राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी जीती तो ये नहीं कहा गया कि राहुल गांधी की वजह से जीती, तब ये कहा गया कि नहीं, वहां तो सरकारें लंबे समय से चल रही थी, इसलिए। इस चुनाव में भी मेरा ये मानना यह है कि अगर कोई पार्टी जीत रही है तो उसका सेहरा उसके नेता के सिर पर ही जाना चाहिए, किसी और के सिर पर नहीं जाना चाहिए।
कभी कभी ऐसा होता है कि जब तमाम तरीके से संतोष होता है, लेकिन नेता अगर उसके हिसाब से अपने आप को संगठित ना कर पाए, उसके हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी ना बना पाए, लोगों का कॉन्फिडेंस हासिल करने में असफल रहे, तो तमाम माहौल के बावजूद भी आप चुनाव हार जाते हैं। इस चुनाव में जो कि जो सबसे बड़ी खासियत जो मुझे समझ में आई और जिसको भारतीय जनता पार्टी नहीं पकड़ पाई और ये उसकी असफलता है, वो ये कि किस तरीके से समाजवादी पार्टी ने अपने आप को बदला है। ये मुलायम सिंह यादव की पार्टी नहीं है, ये akhilesh yadav की पार्टी है। और akhilesh yadav ने तीन चार चीजों को बड़े ध्यान से देखा। अभी दीपक जी ने बहुत अच्छी बात कही। पहली बात उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी पे क्या आरोप लगता था कि ये मुस्लिम परस्त पार्टी है। दूसरा आरोप लगता था कि ये यादववाद करने वाली पार्टी है। तीसरा आरोप लगता था कि परिवारवादी है। चौथा आरोप लगता था कि माफिया, गुंडागर्दी, लॉ एंड ऑर्डर खराब करने वाली पार्टी। पांच, पांचवा आरोप लगता था कि देखो अखिलेश की, अखिलेश तो नेता है लेकिन चलती है उनके परिवार में किसी और लोगों के। मुलायम सिंह यादव मुख्यमंत्री हैं, शिवपाल यादव मुख्यमंत्री हैं, आजम खान मुख्यमंत्री हैं। तो इन सब चीजों को अगर उन्होंने देखा तो इस चुनाव को उन्होंने BJP को कामयाब नहीं होने दिया, समाजवादी पार्टी को मुस्लिम परस्त पार्टी होने में। शुरू में जिन्ना का आरोप जरूर लगाया गया, लेकिन वो, वो उस पर वो समाजवादी पार्टी नहीं चली। आ, उसके बाद समाजवादी पार्टी के ऊपर यह आरोप लगाया गया कि तो माफियावादी पार्टी, उसका मतलब यह था कि अगर समाजवादी पार्टी अगर आएगी तो एक बार फिर से मुख्तार अंसारी, अतीक अंसारी, नाहिद हसन, ये तमाम लोग जो है जो मुस्लिम नेता हैं, और इनके आने का मतलब ये कि गुंडागर्दी बढ़ जाएगी। इशारा उनका मुसलमानों को टारगेट करना था, यादवों को टारगेट करने की बात थी। लेकिन अगर आप akhilesh yadav की पूरी कैंपेन को देखें तो वहां उनके अलावा कोई दूसरा यादव नेता दिखाई नहीं पड़ता है। तीसरी बात, परिवार के किसी आदमी को उन्होंने तवज्जो नहीं दी और तो एक बदलाव दिखाई पड़ा। चौथी बात, जो आज की तारीख में समाजवादी पार्टी के जो प्रवक्ता टीवी चैनल पर आते हैं, ये बहुत पढ़े लिखे नजर आते हैं, सुआब नजर आते हैं, इनकी भाषा, इनका होमवर्क वो अच्छा नजर आता है। तो इन सब चीजों ने एक परसेप्शन अखिलेश के बारे में बनाया कि ये वो पार्टी नहीं है जिस पार, और यही समाजवादी BJP की सबसे बड़ी अनडूइंग साबित हो रही इस चुनाव के अंतर्गत, क्योंकि उन्होंने ये उम्मीद नहीं किया था कि समाजवादी पार्टी इतना बदल जाएगी, उसकी थिंकिंग में इतना बदलाव आ जाएगा। मुझे लगता है इसलिए अगर भारतीय, अगर समाजवादी पार्टी जीतती है, अगर जीतती है, क्योंकि मैं कोई ज्योतिष नहीं हूं, मैं नहीं बता सकता कौन पार्टी जीतेगी कौन पार्टी नहीं जीतेगी, अगर जीतती है तो उसका क्रेडिट akhilesh yadav को ही जाना चाहिए। और एक और उनके ऊपर आरोप लगा कि चूंकि यादव की पार्टी है तो दूसरी ओबीसी पार्टी, ओबीसी जो, जो जातियां थी उनको एक तरीके से दरकिनार कर दिया गया था। आप देखिए किस तरीके से तमाम ओबीसी की पार्टियां इनके साथ इकट्ठा हुई, जिसका मैंने पहले भी जिक्र किया था। तो क्रेडिट जरूर akhilesh yadav को जाना चाहिए, जिस तरीके से उन्होंने पार्टी का परसेप्शन बदलने की कोशिश की, जिस तरीके से स्ट्रेटजी उन्होंने अख्तियार की, और जिस तरीके से एक मॉडर्न लुकिंग पार्टी का उन्होंने एक एक, एक पर्सपेक्टिव देने की कोशिश की।
बिल्कुल, और इसीलिए शायद समाजवादी पार्टी बार बार इस बात को कहती है, जो उनका स्लोगन है कि नई हवा है नई सपा है, तो हो सकता है कि ये चीजें वाकई में काम करें। और जैसा आपने कहा कि इसका क्रेडिट अखिलेश को जाना चाहिए, तो indeed that credit should go to Akhilesh. But Sunil Shukla ji, अगर BJP की बात करें, uh, आज BJP में इतने बड़े बड़े महारथी हैं, जितने भी आप BJP लीडर से बात करिए कहेंगे देखिए मेरे पास नरेंद्र Modi है, मेरे पास अमित शाह है, मेरे पास ऐसे ऐसे Yogi Adityanath जैसा व्यक्ति है। इतने महारथियों के बावजूद अगर BJP की जमी, जमीन खिसक रही है तो इसका आज जो एक ठीकरा फोड़ने वाली जो बात होती है BJP का, तो क्या वो ठीकरा अब Yogi Adityanath के सिर पे ही फोड़ा जाएगा अगर BJP की जमीन खिसकती है? पहले, और इसमें एक सवाल और मैं जोड़ूंगी जिसका जवाब आपसे चाहिए कि आज भी जितने भी पोल पंडित्स हैं, पोलस्टर्स हैं, सबके मन में एक डाउट जरूर रहता है कि भाई हम कैसे बोल दें कि BJP हारेगी, क्योंकि अभी भी कहीं ना कहीं वो विश्वास नहीं होता कि BJP जिसकी एक गुरिल्ला स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स है वो इतनी आसानी से कैसे हार मानेगी। तो वो एक डाउट अभी भी लोगों के मन में बना हुआ है। तो आ, ये डाउट की वजह भी आपसे पूछना चाहूंगी कि कोई भी 100% श्योरिटी से इस बात को नहीं कह रहा है कि BJP सरकार नहीं बनाएगी। अभी भी वो एक फाइव परसेंट या टेन परसेंट डाउट कह लीजिए लोगों के मन में है कि नहीं BJP के पास एक तुर्क का पत्ता है जो आखिरी में निकालेगी और वो शायद उसका आकलन हम नहीं कर पा रहे।
नीलू, पहले तो आ, मैं दीपक कबीर जी के साथ पूरी क्षमा याचना के साथ करना चाहता हूं कि मैं भी उत्तर प्रदेश का मतदाता हूं और मैं सांप्रदायिक नहीं हूं। उत्तर प्रदेश के मतदाताओं को अगर आप सांप्रदायिक कहते हैं तो दीपक जी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपको अपने बात स्वयं सोचना होगा। उत्तर प्रदेश का मतदाता सांप्रदायिक नहीं है, निश्चित रूप से जातियों में बटा हुआ है वो। और मैं इसलिए आपसे भी कह रहा हूं कि अगर ये सांप्रदायिक सांप्रदायिक होता तो विवादास्पद ढांचा गिरने के बाद से भारतीय जनता पार्टी को आसमान में होना चाहिए था, जो कि नहीं हुआ। उसके बाद कल्याण सिंह जी की सरकार का क्या हश्र हुआ ये सबके सामने है। रही बात कि ये जो चुनाव है इसमें अगर भारत समाजवादी पार्टी भारतीय जनता पार्टी जैसे सशक्त पार्टी के खिलाफ लड़ती हुई दिख रही है और कोई भी कुछ भी कहने की स्थिति में नहीं है, इसका सबसे बड़ा कारण और मेरी समझ में एकमात्र कारण यह है कि जनता की भागीदारी समाजवादी पार्टी के पक्ष में है और लोग जो समाज भारतीय जनता पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी का जो मतदाता है, जो फ्लोटिंग मतदाता कम, उनके भी प्रतिबद्ध मतदाता उनसे हटे नहीं हैं, उनके साथ हैं। इसी वजह से वो आज भी वो पार्टी तमाम एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद भी लड़ती हुई दिख रही है। जो आप ये कह ये कह रही हैं कि तमाम बड़े, देखिए जो लीडरशिप होती है वह केवल अपने बड़े नाम से, बड़ी शक्ल से, बड़े हाइट से बड़ा नेता नहीं होता, वह अपने कृतित्व से बड़ा होता है। वह वह सरकार ने कितना गवर्नेंस दिया, लोगों ने कितनी राहत महसूस की, कैसे लोगों को लाभ हुआ, लोगों को अपनी स्थितियां सुधारने में कैसी मदद मिली, इस पर निर्भर करता है कि आप कितना लोगों को आकर्षित करेंगे। देख, अगर योगी, अगर ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी हारती है तो जैसा कि इस भारतीय जनता पार्टी की परंपरा रहेगी, केंद्रित नेतृत्व इसका कोई भी श्रेय अपने ऊपर उसका ठिकरा नहीं फोड़ने देता, वह स्थानीय नेताओं पे ही जाता जाता है। चूंकि मुख्यमंत्री Yogi Adityanath हैं और पांच साल के मुख्यमंत्री हैं, उत्तराखंड की तरह से बार बार यहाँ मुख्यमंत्री बदले नहीं जाते रहे, तो निश्चित रूप से इसकी पूरी जो ये जो ठीकरा है वो उन्हीं के सिर पे ही जाएगा। अगर पार्टी द्वारा सत्ता में आती है तो निश्चित रूप से केंद्रीय नेतृत्व तो सामने ही आता है, आता ही आता है। नीलू, ये सामान्य सी घटना नहीं है कि एक बनारस जैसे शहर में प्रधानमंत्री जैसा शख्सियत तीन दिन तक जमा रहे। ये ये आप अगर आप इसको ये लीजिए कि यह केवल यह कोशिश है कि जो सत्तारूढ़ दल के खिलाफ एक एक जो लोगों का विरोध पनपा है उसको समेटने की यह कोशिश है। और ये, ये अंतिम क्षण अब अब तो आ, आ, कुछ गिने चुने सीटों के, के लिए मतदान रह गया सातवें चरण का। अब अंतिम चरण का कौन सा तुर्क का पत्ता चल देंगे आप? और जो बात कही कबीर जी ने कि जो सरकारी कर्मचारी, देखिए सरकारी कर्मचारी कभी माहौल नहीं बनाता, वो तो कभी राजनीति भाग ही नहीं लेता, बोलता ही नहीं किसी से, वोट जाए देख के चुपचाप चलाया गया, अपने घर में चर्चा करेगा। लेकिन इस निर्णय से जो जो इस ऑब्जर्वर्स हैं वे महसूस कर रहे हैं कि ये ऐसा निर्णय है ओल्ड ओल्ड पेंशन की स्कीम जिससे राज्य सरकार के सभी कर्मचारी इससे प्रभावित हुए हैं और वह दिख रहा है, आपस की बातचीत में वो दिख रहा है कि लोग, और ये उम्मीद की जा रही है कि एक ऐसी ये ऐसी बड़ी घोषणा है, ऐसे बड़ा आश्वासन है जिससे समाज का एक बड़ा वर्ग प्रभावित होगा और निश्चित रूप से उस दल की ओर जाएगा जो दल इसको लागू करने के लिए लोगों को आश्वासन दे रहा है। लेकिन इसी इस इस वजह से जो समाजवादी पार्टी के साथ, समाजवादी पार्टी के में akhilesh yadav ने निश्चित रूप से बड़ी कोशिश की, अपने इस पार्टी के खिलाफ तो यही आरोप लगता रहा कि अब माफिया की पार्टी है या यादवों की पार्टी है, जाति विशेष की पार्टी है, लेकिन कभी भी अपने आप को बैकवर्ड्स की पार्टी है इससे अलग करने की कोशिश कभी नहीं किया akhilesh yadav ने। ये कोशिश की कि नॉन यादव बैकवर्ड जो है उनके पार्टी के साथ ज्यादा से ज्यादा जुड़ते रहे, क्योंकि इनके मत की संख्या बहुत ज्यादा है और ये जहां जाते हैं एक साथ जाते हैं। सवर्ण मतदाता पंडित जी लोग कभी एक साथ नहीं जाते, वो तो कई दलों में बट जाएंगे। ठाकुर साहब लोगों की स्थिति यही होती है, भूमिहारों की भी स्थिति यही होती है, कायस्थों की भी स्थिति यही होती है। जो बैकवर्ड मतदाता है उसके एक साथ जाने की संभावना ज्यादा होती है, कहीं भी जाएगा एक मजबूत संख्या में जाएगा। दलितों की संख्या इसलिए ज्यादा होती है कि कहीं भी जाएंगे वो एक साथ जाएंगे, इसीलिए उनका अपना एक चुनावी प्रक्रिया में उनका एक महत्व है तो एक साथ जाते हैं और अपने आप को प्रभावी तरीके से प्रस्तुत करते हैं। इसलिए समाजवादी पार्टी जो आज आपको दिख रही है कि यह अगली सरकार बनाने के दावेदार है, वह केवल और केवल इसलिए है कि इसने अपने आप अपने आप को तमाम आरोपों से मुक्त करने की कोशिश की है। और ये दिख एक और akhilesh yadav की एक छवि है कि साहब ये पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, बाहर से पढ़े हैं और इनसे यह उम्मीद नहीं की जा सकती जो इनके पार्टी के पुराने नेता करते रहे हैं। एक साफ सुथरी सरकार देने की उम्मीद आप इनसे कर सकते हैं। ये पूरे, पूरे उत्तर प्रदेश की पूरी जनता जान महसूस करती है कि 2012 में जो सरकार चली उसमें akhilesh yadav को फ्री हैंड नहीं था, उनका विरोधी भी इस बात को कहता है।
हम्म।
अब गलत है या सही है नहीं कह सकता, लेकिन उनका विरोधी इस बात को कहता है।
हम्म।
लेकिन अब लोगों के मन में यह धारणा होने लगी है, क्योंकि शुरू से लोग देख रहे हैं, टिकट बंटवारे में भी उन लोगों की एक नहीं चली जो पिछले सरकार के को चलाने के लिए बहुत ताकतवर होते थे। उन लोगों की नहीं चली जिनको लेकर के इस सरकार के ऊपर तरह तरह के आरोप लगते थे। इस उन लोगों की नहीं चली, उन लोगों को टिकट नहीं दिए गए जो लोग बदनाम छवि के थे या जिससे पार्टी की छवि प्रभावित होती हो सकती थी। और इस पार्टी में उन लोकप्रिय आश्वासनों को, वायदों को लेकर के आए जिससे सीधे सीधे आम आदमी प्रभावित होता हो। इसलिए मेरा मानना है कि आम जनता की सहभागिता, बड़ी संख्या में सहभागिता, इस पार्टी के प्रति उनका समर्थन, गवर्नेंस की लापरवाहियां जो वर्तमान सरकार है उनकी, और इनके सांगठनिक कार्यकर्ताओं की निष्क्रियता, ये बड़े कारण है जिसके वजह से आज उत्तर प्रदेश में चुनाव का यह माहौल बना है। और मैं फिर एक बार कहना चाहूंगा कि उत्तर प्रदेश का मतदाता सांप्रदायिक नहीं है।
दीपक, आपसे एक सवाल आ रही थी कि आप उसको कहा, आशु आपके पास भी आ रही हूँ दीपक।
नहीं नहीं, दीपक दीपक जी पहले बोलने उसके बाद।
ठीक है, ठीक है, आप बोलिए पहले, फिर मैं आशु के पास जाती हूँ। जी बोलिए।
देखिए, मैं तो बस ये रिक्वेस्ट करूंगा कि मैंने उत्तर प्रदेश के मतदाता को सांप्रदायिक नहीं कहा था, मतलब कहीं का भी ये हो नहीं सकता। मेरा ये कहना था कि लगातार जिस तरह का कैंपेन हुआ तो बड़े हिस्से के अंदर सांप्रदायिक चेतना बढ़ा दी गई है, जिसका अगर हम उसे अनदेखा करते हैं तो हम बहुत गलती, मैं भी सांप्रदायिक नहीं हूं, लेकिन हम सब लोग जो सांप्रदायिक नहीं हुए हैं वो अपने घरों में परिजनों से झगड़ा कर रहे हैं पढ़े लिखे, ये अगर हम अनदेखा करेंगे तो बहुत अजीब बात है। लेकिन सिर्फ सांप्रदायिक चेतना चीजों को नहीं तय करती है, कई बार जातीय चेतना, कई बार वर्गीय चेतना उस पर हावी हो जाती है। इंसान के अंदर कई लेयर्स होती हैं, पर हमें अनदेखा नहीं करना चाहिए उसे। दूसरी चीज जो आशुतोष भाई भी कह रहे थे, मैं देखिए एक मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं प्रकरण की करीब 40 लोगों की एक मीटिंग हुई थी अक्टूबर में, अक्टूबर नवंबर में अखिलेश जी के साथ, और वो ये लोग थे जो उसमें कोई भी समाजवादी पार्टी का सदस्य नहीं था, और वो गए थे कि हम इस चुनाव में समाजवादी पार्टी के लिए, क्योंकि वही एकमात्र विकल्प है, उस समय तक उतना मजबूत भी नहीं था, हम मदद करने आए हैं। अगर वो ये मन बना के गए थे कि अगर जैसा सुना है akhilesh yadav बहुत एरोगेंट हैं या इस समय जीत के जुनून में होंगे तो वो विड्रॉ कर जाएंगे। अखिलेश जी ने उनके सोचे से ज्यादा ईमानदारी से अपनी गलतियां एक्सेप्ट करी थी। उन्होंने कहा था कि भारतीय जनता पार्टी हमें दो बार हरा चुकी जब हमें लग रहा था हम जीतने जा रहे हैं, चाहे 17 को चाहे 19 का हो। इसलिए उसके पास क्या हथकंडे हमें नहीं मालूम, डेवलपमेंट पे वोट मिलेगा नहीं मिलेगा हमें नहीं मालूम, हम लड़ेंगे बस ईमानदारी से।
हम्म।
और आप यकीन करिए कि वो 40 लोगों ने पूरा जो स्टेट का नेटवर्क था, akhilesh yadav को पता भी नहीं, उन्होंने कम से कम 15-20 लाख रुपए अपने पास से इकट्ठा करके ऑर्गेनाइज करके मदद करी है। akhilesh yadav इसीलिए बार-बार कह रहे हैं चुनाव में कि ये जनता का चुनाव है। निश्चित रूप से क्रेडिट akhilesh yadav को जाता है, उनकी पर्सनालिटी ने जो चेंज किया, जो लोगों को जोड़ा है, क्रेडिट akhilesh yadav को जाना चाहिए। modi लोग अपने आप क्रेडिट ले लेते हैं, उनकी बेईमानी है, लेकिन क्रेडिट akhilesh yadav को जाना चाहिए, लेकिन akhilesh yadav चूंकि ऐसा व्यवहार कर रहे थे इसलिए जनता का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो कभी किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ नहीं गया है, जो, जिनको आप कह सकते थे जनता के रिप्रेजेंटेटिव एक्टिविस्ट मोड में रहे हैं, वो सब के सब लोग पहली बार अपनी यहां तक कि पार्टी लाइन छोड़ के akhilesh yadav के साथ कैंपेन में गए हैं बिना akhilesh yadav को पता चले।
जी।
तो जनता का चुनाव तो ये रहा है उत्तर प्रदेश के अंदर और इस वजह से ये लहर पड़ी है। भारतीय जनता पार्टी के पास केवल एक कार्ड है और जिसके लिए, और जो मैं कह रहा हूं ना सरकारी कर्मचारी या बाकी लोग, पहली बार BJP का वोटर आपको वोकल नहीं दिखेगा, इसलिए लोग 19 की हार के बाद लोग ये महसूस नहीं कर पा रहे हैं कि क्या नया हो जाएगा। उनके पास एक ये लोगों के खाते में जो पैसा भेजते हैं वो, और जो उन्होंने सबको फ्री राशन दिया है वो सिर्फ भूल नहीं गए हैं, बाकायदा एजेंसी को हायर करके उन्होंने उसका डेटाबेस मेंटेन किया था और उस डेटाबेस पे अपने कैडर के साथ काम करवाया हायर करके उन्होंने। BJP के पास सबसे ज्यादा पैसा था, उसके पास 20-25 नेता एक साथ एक स्टेट में रैली करने की ताकत है, रैली में पैसा लगता है और नेता लगते हैं। इसके बावजूद पहले दो राउंड में वो रैलियों से विड्रॉ करते रहे क्योंकि अखिलेश की रैली की हालत वो देख रहे थे, अकेले दम पे जो हो रही है वो ये हैंडल नहीं कर पा रहे थे। वो जनता की ताकत थी। लेकिन BJP का ये जो कम, जो हायर्ड कंपनी के थ्रू डेटाबेस पे काम करते हुए लाभार्थी वर्ग जो तैयार हुआ है, अगर इसका और जो उसका पहले का फिक्स वोटर है, जो अर्बन वोटर है, सवर्ण वोटर है, इसने कोई गुल नहीं खिलाया तो ये क्लीन स्वीप है समाजवादी पार्टी के लिए बिल्कुल। लेकिन दावे से कोई इसलिए नहीं कह पा रहा क्योंकि 2019 का झटका कोई अभी भुला नहीं पाया है। जी शुक्रिया।
क्लीन
दीपक जी, बस एक बात, एक, एक बात मैं कहना चाहूंगा।
जी।
उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ समाजवादी, जो लोग भारतीय जनता पार्टी के विरोध में हैं, वो एक्टिविस्ट हों, सामान्य मतदाता हो, राजनीतिक दल के लोग हों, बुद्धिजीवी वर्ग के लोग हों, किसी समूह के लोग हों जो भारतीय जनता पार्टी को पसंद नहीं करते, उनके सामने समाजवादी पार्टी के अलावा कोई विकल्प नहीं है।
शुक्ला जी।
क्यों?
सहमत।
बहुजन समाज पार्टी के बारे में सब जानते हैं कि यह कभी भी भारतीय जनता पार्टी के साथ मिल सकती है। कांग्रेस का कोई संगठन नहीं है आज की तारीख में, पूरा बिखरा हुआ, पूरी, पूरी बिखरी हुई पार्टी है। इस वजह से अगर आप कोई विकल्प भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ खड़ा करना चाहते हैं, चाहे आप एक इंडिविजुअल हो, चाहे एक समूह हो, चाहे एक जाति हो, चाहे कोई एक वर्ग हो, उसके सामने भारतीय समाजवादी पार्टी के अलावा कोई विकल्प नहीं था। और इस विकल्प, इस विकल्प की तलाश में जो लोग निकले, ये सबसे अच्छी बात यह रही कि akhilesh yadav ने उसको पूरा समर्थन दिया और उनकी तरफ से एक बहुत ही अच्छा रिस्पांस रहा।
जी।
akhilesh yadav कभी भी, मतलब इवन उनका विरोधी से विरोधी व्यक्ति भी, दीपक जी, कभी उस व्यक्ति को एरोगेंट नहीं मानता।
नहीं, मैं सहमत हूँ, मैं स-, आपकी सारी बातों से सहमत हूँ।
बातचीत
मेरी खुद मुलाकात है और ये सारा प्रकरण जो मैं बता रहा हूँ, मैं प्रोसेस में रहा हूँ, मैं सहमत हूँ बिल्कुल आपकी बात से।
जी जी, आप लोग कर रहे थे।
इसलिए
जी जी, अब आशुतोष के पास चलते हैं क्योंकि उनको भी अपना पॉइंट रखना है और उसके बाद खत्म करूंगी कुछ पॉइंट्स के साथ। जी आशु, बोलिए।
आ, नहीं, मैं सुनील जी को एक बात कहना चाह रहा था कि कभी कभी सच बड़ा कड़वा होता है और मुझे लगता है उस सच को हमें स्वीकार करना चाहिए। उत्तर प्रदेश तो छोड़ दीजिए, उत्तर भारत का एक बहुत बड़ा वर्ग सांप्रदायिक है और इसको एक्सेप्ट करने में कोई कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। कोई कोई यहाँ ये नहीं कह रहा है, मैं खुद उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ, मेरे मेरा पूरा पूरा परिवार, मेरा पूरा घर जो है वो उत्तर प्रदेश में है और मैं अपने घर में इस बात को महसूस कर सकता हूँ कि वहाँ सांप्रदायिक चेतना बहुत गहरी बैठी हुई है। मुसलमानों को लेकर एक नफरत का भाव उन लोगों के अंदर बैठ गया है जो मैंने बहुत, जो एक दबे हुए स्तर पर था, लेकिन जिस तरीके से उसका विस्फोट हुआ है और जिस तरीके से खुद मैंने अपने घर के अंदर या दूसरे घरों के अंदर देखा है, उसको स्वीकार करना चाहिए। और ये समाज को तोड़ने वाली प्रवृत्ति है, ये समाज को जोड़ने वाली प्रवृत्ति नहीं है। तो मैं पूरे सम्मान के साथ सुनील जी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, मैं मैं सम्मान के साथ भी कहना चाहता हूं कि ये जो, और खासतौर पे ये जो प्रवृत्ति है, ये प्रवृत्ति हमारे आप जैसे जो अपर कास्ट के लोग हैं उनके अंदर सबसे ज्यादा भरी हुई है। वो जिस तरीके से, और ये सिर्फ ये सिर्फ मुस्लिम समाज के प्रति नहीं है, ये सांप्रदायिकता का एक दूसरा स्वरूप भी है। वो ये है कि जो हिंदू समाज के जो दबे कुचले लोग हैं उनके प्रति जिस भावना को उनके मन मन में रहती है, जिन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, जिस जिस तरीके से उनका उनका रेफरेंस करते हैं, वो भी बहुत ही तकलीफदेह है। क्योंकि हम लोग उस समाज से नहीं आते, इसलिए हम उस तकलीफ को, उस पीड़ा को नहीं महसूस कर पाते। और मैं बार बार इस बात को कहता हूं कि यह अनायास नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ सवर्णों का इतना बड़ा तबका उनके साथ जुड़ा हुआ है, क्योंकि पिछले तीस सालों में इस तबके ने यह महसूस किया है कि उनकी जो उनकी जो हजारों साल का जो वर्चस्व था, और मैं हजारों साल का वर्चस्व की बात मैं कह रहा हूं, सिविलाइजेशनल जो हेजेमनी थी वो पिछले तीस सालों के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर टूटी है। उसमें जिनको वो अपने बराबर समझते नहीं थे, जिनको वो अपने सामने खड़े नहीं होना देना चाहते थे, जिनकी आवाज नहीं सुनना पसंद करते थे, जब उनकी पार्टियां बनी, उन्होंने चुनाव लड़ा और संख्या बल की वजह से उनकी सरकारें बनी। तो मुलायम सिंह की सरकार का बनना या मायावती का सरकार का बनना, ये हिंदुस्तान की, की जो गैर बराबरी वाला समाज है उसमें किसी करिश्मे और किसी अजूबे से कम नहीं है। तो जब भी हम चर्चा करते हैं तो मायावती को हम किस शब्दों को मायावतिया कह के बुलाते बुलाते हैं, मुलायम को मुलायमुआ कह के बुलाते हैं, लालू को ललुआ कह के बुलाते हैं, ये भी एक एक, एक तरीके का की सांप्रदायिकता है। और ये इस बात को दर्शाता है कि संविधान लागू होने के बावजूद भी हम आज भी सोशल रिवोल्यूशन के उस दौर से नहीं गुजरे हैं। हमने पॉलिटिकल इक्वालिटी दे दी है, हम सोशल इक्वालिटी देने के लिए तैयार नहीं है। तो हमें इस कटु सत्य को स्वीकार करना चाहिए कि हमारे बीच का एक बड़ा तबका सांप्रदायिक ही नहीं, घोर सांप्रदायिक है।
बहुत अच्छा पॉइंट है। और जी
एक बस अंतिम बात, अंतिम बात, एक सेकेंड, मैं आशुतोष आपकी बात से सहमत हूं कि एक वर्ग सांप्रदायिक हो सकता है, एक वर्ग अपराधी हो सकता है, एक वर्ग देशद्रोही हो सकता है, एक वर्ग समाज के देश के खिलाफ जासूसी कर सकता है, इससे कोई नहीं इनकार कर सकता।
जी।
हम किसी ऐसे समाज में नहीं रह रहे हैं जहां पर इस तरह की विकृतियां नहीं हो सकती, लेकिन पूरा का पूरा समूह है। मैंने क्यों इस बात पे कहा, चूंकि दीपक जी ने कहा कि उत्तर प्रदेश का मतदाता सांप्रदायिक है, तो इसमें मैंने बात की, मैं आपकी तमाम बातों से मैं सहमत हूं, बस आपने जो कहा कि एक वर्ग, मैं सहमत हूं आपसे।
नहीं नहीं, जो पॉलिटिकल,
ठीक, फेयर पॉइंट।
हाँ, नहीं नहीं, आ, बस एक सवाल था लास्ट में जो मैं आशुतोष से पूछना चाह रही थी कि अब कुल मिलाकर अगर निचोड़ निकाला जाए तो आ, पूरे चुनाव जिस तरीके से अभी तक चुनाव चला है तो हम क्या कहेंगे कि ना Modi magic है, ना yogi magic है, ना माया magic है।
हाँ पूछिए।
आ, कोई magic इस चुनाव में काम नहीं कर रहा है। और प्रिडिक्शन करने के लिए मैं नहीं बोलूंगी कि कितनी सीटें आएंगी, क्या होगा, क्योंकि कोई भी प्रिडिक्ट, कुछ भी प्रिडिक्ट करना मुश्किल है, लेकिन कोई magic इस चुनाव में काम नहीं कर रहा है। आशु?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की जो सबसे बड़ी कामयाबी 2014 के समय से थी कि भारतीय जनता पार्टी हर चुनाव में एक नैरेटिव बिल्ड कर लेती थी।
हम्म।
उसकी उसकी जो उसकी जो वो जो पार्टी है वो इन्वेडिंग आर्मी की तरीके से आगे बढ़ती है, और जिसमें हर सारे नट बोल्ट कसे होते थे, संगठन के स्तर पर भी, नैरेटिव के स्तर पर भी, मीडिया और पीआर के स्तर पर भी, और तमाम स्तरों पर। यह अकेला चुनाव में देख रहा हूं जहां भारतीय जनता पार्टी का कैंपेन बहुत ही लैकलस्टर है, बहुत ही ढीला कैंपेन है। और और जो बात अभी सुनील जी ने कही, वो उन्होंने बड़े पोलाइट शब्दों में कहा है, दरअसल इनका जो संगठन है उसमें कोऑर्डिनेशन ही नहीं है।
हम्म।
जो जो कोऑर्डिनेशन, और इस, इसके इसका बहुत बड़ा प्रमाण इस बात को लेकर यह है कि आरएसएस के नंबर टू को दत्तात्रेय होसबोले को बाकायदा लखनऊ में बैठना पड़ा। न केवल बैठना पड़ा बल्कि कृष्ण गोपाल के साथ उन्हें Yogi Adityanath और केशव प्रसाद मौर्य के बीच में दोस्ती करानी पड़ी। तो ये मामूली घटना नहीं है। ये वही Yogi Adityanath है जिनके खिलाफ उत्तर प्रदेश की विधानसभा में 200 से ज्यादा भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने धरना दिया था।
तो पिता
ये वही Yogi Adityanath है जो जो किस जो किसी भी भारतीय जनता पार्टी के एमएलए और सांसद को को कीड़े मकोड़े से बेहतर नहीं समझते थे। उन्होंने किसी को इस लायक नहीं समझा जो खड़े होकर उनके खिलाफ एक शब्द बोल सके या उसकी राय ले सके। तो कार्यकर्ता जो है वो तभी काम करता पार्टी के लिए जब कार्यकर्ता की सुनी जाती है। अगर कार्यकर्ता की सुनी नहीं जाएगी तो जाहिर सी बात उसमें दिक्कत पैदा होगी। दूसरी दूसरी दूसरा बड़ा कारण यह है कि Yogi Adityanath को हद से ज्यादा इस बात का यकीन था कि उनका जो सांप्रदायिक कार्ड है वो चलेगा, वो नहीं चला इस बार।
हम्म।
बहुत कोशिश कर ली, इससे ज्यादा ब्लेटेंट कोई नहीं कह सकता। अस्सी बीस मतलब इससे ज्यादा कोई सांप्रदायिक हो ही नहीं सकता है।
हम्म।
केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि जाली टोपी वाले, मतलब इस भाषा के आधार पर तो केशव प्रसाद मौर्य का न केवल जो उनके पास चुनावी अधिकार है, न केवल वो विड्रॉ कर लिया जाना चाहिए, बल्कि चुनाव से छह साल तक के लिए उनको डिबार कर दिया जाना चाहिए।
चुनाव रद्द
बाला साहब ठाकरे ने इसी तरीके का बयान दिया था और उसके बाद हाई कोर्ट ने उनको छह साल के लिए चुनाव से बा, बाहर कर दिया। लेकिन आज चुनाव आयोग बिल्कुल शांत बैठा हुआ, तो नैरेटिव भी नहीं बिल्ड कर पा रहे, संगठन के स्तर पर भी नहीं है, और उनकी एक इनकी एक जो yogi की जो लीडरशिप है उसकी एक्सेप्टेबिलिटी भी BJP के अंदर उतनी नहीं जितनी वो सोचा करते हैं।
बिल्कुल, तो एक तरीके से कंप्लीटली मिसमैनेज्ड चुनाव रहा है UP का, लेकिन अब सरप्राइज एलिमेंट कोई BJP देगी या नहीं देगी, लेकिन एक बात तो तय है कि जो हिंदुत्व का तलिस तुलिस्म है वो एक तरीके से टूटता हुआ नजर आ रहा है। इन तीनों लोगों को सुनने के बाद यही लगता है, और BJP उस स्ट्रैटेजी पे रीवर्क करेगी या नहीं करेगी ये 10 तारीख को पता चलेगा, अगर वो हारती है तो। आशुतोष, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Sunil Shukla ji, thank you so much. Kabir, thank you so much.